नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं color doppler ultrasound का pregnancy के दौरान क्या इस्तेमाल है और क्या इंपॉर्टेंस है इसके बारे में। तो जैसा कि मैं अपने पहले के वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ कि जो color doppler ultrasound होता है ये एक तरीके का नॉन इन्वेजिव टेक्निक है और इसमें जो साउंड वेव्स होते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी साउंड वेव्स, उनका इस्तेमाल किया जाता है जो ब्लड सर्कुलेशन है उसके बारे में जानने के लिए। ब्लड वेसल्स में जो ब्लड का मूवमेंट है वो कैसा है ये जानने के लिए इस टेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। तो pregnancy के दौरान इस टेस्ट से हमें जो फीटस है, मतलब कि जो बेबी है, जो गर्भाशय है और जो प्लेसेंटा है, उसके जो ब्लड मूवमेंट है, ब्लड सर्कुलेशन है, उसकी जानकारी हमें इस टेस्ट के द्वारा मिलती है। तो जो नॉर्मल अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है उसमें जो बेबी का ग्रोथ है वो पता लगाया जाता है, जो वेट होता है वो पता लगाया जाता है, जो पानी होता है बच्चे का उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। लेकिन जब color doppler ultrasound करवाया जाता है तो इन सारे जो इन्फॉर्मेशन है उनके अलावा जो ब्लड मूवमेंट है, ब्लड सर्कुलेशन है, उसके बारे में भी पता चलता है। तो जो मेन चार चीज़ें हैं जिनके ब्लड सर्कुलेशन के बारे में इस टेस्ट के द्वारा हमें पता चलता है, वो एक तो होता है जो गर्भाशय है, जो मदर है, प्रेग्नेंट फीमेल है, उसका जो गर्भाशय है, उसकी जो आर्टरी है, यूट्रीन आर्टरी है, उसके जो ब्लड सर्कुलेशन है उसके बारे में पता चलता है। उसके अलावा जो बेबी है उसके ब्रेन की ब्लड सर्कुलेशन के बारे में और हार्ट के ब्लड सर्कुलेशन के बारे में पता चलता है। साथ ही साथ जो प्लेसेंटा है उसके बारे में भी, उसका भी जो ब्लड सर्कुलेशन है उसकी कंडीशन के भी बारे में पता चलता है। तो जो चार मेन पॉइंट्स हैं जिसके कारण जो बच्चे का हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो सकता है, इसके बारे में पता चलता है। और ये सारी चीज़ें अगर अच्छी रहती हैं तो बच्चे का ओवरऑल जो डेवलपमेंट एंड ग्रोथ होता है वो काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये जो color doppler ultrasound है, यूजली इसको थर्ड जो trimester है उसमें करवाया जाता है, लेकिन अगर हाई रिस्क कंडीशंस हैं महिला के साथ तो इसको सेकेंड trimester में भी करवाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए मल्टीपल प्रेगनेंसीज हैं, ट्विन pregnancy है, या फिर जो मदर है वो डायबिटिक है, उसके अलावा हाइपरटेंशन हो गई है, तो इस सारी कंडीशन में इस टेस्ट को सेकेंड trimester में भी करवाया जाता है और एज पर रिक्वायरमेंट इसको फिर रिपीट किया जाता है। तो अब हम ये समझ सकते हैं कि इस टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन के बारे में जानकारी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है pregnancy के दौरान। तो वो हम सारी कंडीशंस जान लेते हैं जहाँ पे यूजली इस टेस्ट को एडवाइस किया जाता है। तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि अगर कोई हाई रिस्क pregnancy है, मान लीजिए ट्विन pregnancy है, मल्टीपल प्रेगनेंसीज हैं, उसके अलावा जो मदर है वो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, उसके अलावा जो बच्चा है पानी कम है उसके अराउंड, या फिर उसके साथ ही साथ जो मदर है उसको कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, सेली है, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, या फिर आ, कोई कोई भी और दिक्कत है जो कि प्रॉब्लम कर सकती है बच्चे की सेहत को।
तो ये टेस्ट एडवाइस किया जाता है। साथ ही साथ अगर बच्चा लो वेट दिख रहा है, नज़र आ रहा है, तो भी इस टेस्ट को एडवाइस किया जाता है ताकि जान सकें कि ब्लड सर्कुलेशन कैसा है बच्चे का, उसको कितना न्यूट्रिशन मिल रहा है या फिर बाकी सारी क्या कंडीशंस हैं। तो ये जो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी color Doppler ultrasound के बारे में, जो कि pregnancy के दौरान इंपॉर्टेंस रखता है, के बारे में हमने डिस्कस किया। उम्मीद करती हूँ कि अब आपको इसके बारे में और ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा कि क्या इंपॉर्टेंस है इस टेस्ट की और इसको क्यों करवाना चाहिए। और उसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई और सवाल है इसके प-, इस टेस्ट को लेकर के, या फिर आप किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।